हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं All Exams Hub channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक बार फिर से लेकर आए हैं एक central university से permanent assistant professor, associate professor और प्रोफेसर की वैकेंसीज। तो आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, ये भी CU चयन पोर्टल पर ही बेस्ड है। यहाँ पर जब आप विजिट करेंगे तो आपको काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे शो होंगी। और आपको मैं बता दूँ दोस्तों, आज ही हमने एक और वीडियो डाला हुआ है central university का, जो कि है जामिया मिलिया इस्लामिया से। यहाँ पर भी वैकेंसीज ओपन है, परमानेंट वैकेंसीज हैं। और साथ ही जो लोग अगर Central University of South Bihar में भी अप्लाई करना चाहते हैं तो वो विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दोनों ही वीडियोस के, तो ज़रूर से जाकर के चेकआउट करें। आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, ये है central university of gujarat से। जब आप यहाँ पे व्यू पे क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पे नोटिफिकेशन देखिए 13 तारीख का, ये आप देख सकते हैं। ये एक रोलिंग एडवर्टीजमेंट है दोस्तों। इसमें जो वैकेंसी है, यानी कि इसमें जो वैकेंसीज हैं लगातार वो पूरे साल भर आती रहेंगी। अभी इसका फर्स्ट फेज़ स्टार्ट हुआ है और यहाँ पर वैकेंसीज काफ़ी सारी अवेलेबल हैं। मैं आपको व्यू पोस्ट पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं परमानेंट, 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 सभी वैकेंसीज परमानेंट यहाँ पर हैं। जितनी भी वैकेंसीज हैं, करीब अभी 22 वैकेंसीज यहाँ पर टोटल हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स में। और मैं आपको लेके चलता हूँ इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये आप देख रहे हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर recruitment for teaching and non teaching post में जब आप जाएंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा और यहाँ पर डिटेल्ड नोटिफिकेशन एंड इंस्ट्रक्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसका रोलिंग एडवर्टीजमेंट जो है वो आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 13 तारीख का रिलीज़ है ये। लास्ट डेट जो है दोस्तों अप्लाई करने की, जो फर्स्ट फेज इसमें चलने वाला है उसकी जो लास्ट जो डेट है वो है 11 अगस्त शाम 5:30 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल सीट्स दी हुई हैं, यानी कि वैकेंसीज कितनी अवेलेबल हैं, किस डिपार्टमेंट में, सब कुछ मेंशन है। स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज में आप देख सकते हैं कि centre for studies in science technology and innovation policy में आप देख सकते हैं professor, associate professor and assistant professor तीनों के लिए ही यहाँ पर एक एक वैकेंसी अवेलेबल है। इस तरह से centre for studies in social management में आपके सामने प्रोफेसर एंड assistant professor की एक एक वैकेंसी अवेलेबल है। इसके बाद आप देखेंगे centre for studies in economic and planning में assistant professor की एक वैकेंसी है। Then आप आ जाते हैं school of language literature and cultural studies में। यहाँ पर आप देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट जो लैंग्वेजेस हैं यहाँ पर वैकेंसीज हैं, जिसमें कि सबसे पहले आप देखेंगे कि comparative literature and translation studies में एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। इंग्लिश स्टडीज़ में भी एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। हिंदी स्टडीज़ में एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। Then यहाँ पर जर्मन स्टडीज़ में प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor तीनों में ही वैकेंसीज हैं। सेंटर फॉर चाइनीज स्टडीज़ में आप देख सकते हैं प्रोफेसर एंड एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। सेंटर फॉर डायस्पोरा स्टडीज़ में आप देखेंगे assistant professor की दो वैकेंसीज हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे केमिकल साइंसेज में स्टडी इन केमिस्ट्री में आप देखेंगे एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है। स्कूल ऑफ नैनो साइंसेज में प्रोफेसर की एक वैकेंसी।
Then यहाँ पर है स्कूल ऑफ लाइफ साइंसेज में प्रोफेसर एंड एसोसिएट प्रोफेसर की एक एक वैकेंसी है। Then यहाँ पर है school of library and information sciences में professor and associate professor and school of international studies में आपके लिए एसोसिएट प्रोफेसर की 2 वैकेंसीज है। तो टोटल दोस्तों यहाँ पर है 26 वैकेंसीज। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, ये आपके सामने यहाँ पर जो भी एब्रीविएशंस हैं वो आपको शो किए गए हैं। और I think जिन पर स्टार लगा हुआ है, I think ये वैकेंसीज शायद दोस्तों ये बैकलॉग वैकेंसीज हो सकती हैं। यहाँ पर इन्होंने कुछ मेंशन नहीं किया हुआ है फिलहाल, आप एक बार ज़रूर से इसको चेकआउट करें। आगे बढ़ते हैं हम, यहाँ पर आप देख सकते हैं पे लेवल आप चेकआउट कर सकते हैं, ये आपके सामने दिया हुआ है 14, 13A and level 10 यहाँ पर आपका रहेगा। ठीक है, इसके बाद आप देख सकते हैं रिजर्वेशन भी यहाँ पर रखा गया है, ब्लाइंडनेस एंड लो विजन वालों के लिए 1%, या यानी कि जितने भी यहाँ पर मेंशन किए गए हैं सभी में 1% का रिजर्वेशन दिया जाएगा। Then यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी जो भी as per latest UGC regulations हैं उसके बेस पर रहेंगी, और साथ ही आपका जो रेगुलेशन 2018 था उसके बेस पर आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा, और रेगुलेशन अमेंडमेंट जो आपके 2023 में हुए उसके बेसिस पर भी आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा, स्पेशली assistant professor की पोस्ट के लिए। जैसा कि आपको पता है कि 1 जुलाई से यहाँ पर काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं assistant professor की पोस्ट के लिए। प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर के लिए वही रहेगा, यहाँ पर आपके पास PhD होनी चाहिए, 55% मार्क्स के साथ आपका PhD होना चाहिए, और यहाँ पर आपके पास 10 साल का आपका टीचिंग एक्सपीरियंस, रिसर्च एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें मांगी जाती हैं प्रोफेसर में। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए मिनिमम 8 इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा जाता है और क्वालिफिकेशन आपकी सेम रहती है। assistant professor वालों के लिए अब ये चेंज हो गया है कि अब नेट वाले लोग डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो लोग सिर्फ और सिर्फ PhD किए हुए हैं, जिनके पास नेट नहीं है, वो लोग भी अप्लाई कर पाएंगे अब। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा आप नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपके सामने सारे डिपार्टमेंट्स शो किए गए हैं। डिजायरेबल स्पेशलाइजेशन जिसमें चाहिए वो यहाँ पे शो किया गया है, तो इसको एक बार आप ज़रूर से रीड कर लें जो भी लोग अप्लाई करने वाले हैं। ऑनलाइन ही यहाँ पर आपको अप्लाई करना है, ऑफलाइन दोस्तों यहाँ पर कुछ भी आपको नहीं भेजना है। डेट मैंने आपको बता दी है, पोर्टल मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आपको यहाँ पे अप्लाई करना होगा। और यहाँ पर फीस के बारे में नीचे दोस्तों डिटेल दी हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना होगा हमें और यहाँ पर आप विजिट करेंगे, ये देखिए जनरल कैटेगरी वालों के लिए 1000 रुपीज़ फीस है, OBC and EWS के लिए 500 रुपये है, और SC, ST, PWBD, ex serviceman and women candidates सभी के लिए यहाँ पर एग्जेम्प्टेड रहेंगी, यानी कि वुमेन कैंडिडेट्स किसी भी कैटेगरी में हो एग्जेम्प्टेड रहने वाली हैं। बाकी आप नीचे यहाँ पे जाएंगे तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट्स वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगे, इनको आप चेकआउट कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप विजिट करेंगे central university of gujarat, यानी कि इसके CU Chayan portal में जब आप विजिट करेंगे तो central university of gujarat पे जाएंगे और यहाँ पर आपको जिस डिपार्टमेंट में अप्लाई करना है, मान लीजिए assistant professor में आप यहाँ पे देख सकते हैं डायस्पोरा स्टडीज़ में आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपसे पूछेगा कि आप लॉगिन कीजिए, अगर आपका पोर्टल पर बना हुआ है, रजिस्ट्रेशन हो रखा है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे लॉगिन करिए। अगर नहीं बनाया हुआ है तो आपने सबसे पहले रजिस्टर करिए। रजिस्टर करने के लिए आपके सामने सिंपल सा फॉर्म है, इसको आप फिल करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा।
और दोस्तों अगर आप देखना चाहते हैं पूरा प्रोसेस किस तरह से आपको यहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट करनी होती है, कैसे आपको अप्लाई करना होता है, उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उस वीडियो को जा करके आप चेकआउट कर लें, उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी किस तरह से इस पर काम किया जाता है इस पोर्टल पर। ओके, तो I hope आपको वैकेंसी पसंद आई होगी। जो भी लोग इंटरेस्टेड है अप्लाई करें, लगातार वैकेंसीज आ रही हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ से। तो I hope video आपको पसंद आया होगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में अगली वैकेंसी या फिर PhD admission के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।